ठीक ओके वेलकम आप सभीका और देखिए हमारा जो टेस्स सिरीज दमाका हमने स्टार्ट किया था उसमें स्पेसली बायोजी का चाहिए कोई सा भी एक्जाम रहे जैसे कि आप लोग प्रिपेर कर रहे हैं फैस्ट ग्रेड बायोजी का यह हो चाहिए सेकिंड ग्रेड का सेक् जांदर प्लेस करने की एक शांदर कोशिस किये तो सीरीज तो काफी लंबी चलनी है और वन बाई-वन आपको यह टैस्ट करने हैं और काफी अच्छी बात है कि काफी सारे सबस्क्राइब करने के बाद में सबसे बड़ा इश्यू बच जाता है आपके पास की आपके डाउ भी हमारी सिली में स्टैक्स हम बोल सकते हैं कि बहुत करना कुछ और चीए था या सोचना किसी और एंगल से चीए था हमने कुछ और देख लिया था या कुछ भी हमसे गलती हो जाते हैं तो वह प्रॉपर उसका जो हम कहें कि उसका पूरा जो निश्तारण है वह डिसकेशन क् एक्जाम हो जाए किसी भी इस तरका एक्जाम आप ले सकते हैं तो तैयारिकों जो कहें कि चार चान तभी लगते हैं कि आपका पूरा डिसकुशन हो जाए और आपको लगे कि हाँ अब पूरा कॉन्फिडेंस आ गया तब जाकर कि हमें ऐसा लगता है कि आप चाहे पेपर में योट ऐलगी का सेक्षन भी था और जीडेशुकी साइड से डाइशागी सिस्टम का यह test रहा था है तो ऐलगी वादा सेक्षन आज क्लास में हम डिसक्स करेंगे और जीडे बैसलिडे आपसे डिसक्स किया जाए गए तो आपको पूरी कोश्स करके अइससका मेकिमम कि प्लैक्यूशन की तो देखिए फैस्ट जो क्यूशन आपके पास था कि आलगी को किसमें सामिल नहीं किया गया है तो राइट आंस्वर वह तो है एंब्रियोफाइट क्योंकि एंब्रियोफाइट अगर आपको ध्यान हो तो आपको ऐसे त्यार करना और आहिंदा है कि भा'm वाइट से यह स्टार्ट होता है500 के अंदर embryo का formation ब्राइब्राइब लिव्त अब सिचा के बाद में जो टेरिडो हैं उनमें भी बनता है और जिमनों में भी बनता है और एंजीओ में भी बनता है लेखिन ब्रायों से पर यह आप पहले पर आप फंजाई लें उन में नहीं है था बैक्टीरिया ले उनमें नहीं है तो बिल्कुल क्लियर कट था कि ऐसी कुछ भी नहीं बात थी कि आप ऐसा कुछ भी ऐसा पार्ट नहीं कि जो कंफ्यूस कर दें आपको कि इल्गी में तो एंब्रियो होता ही नहीं है तो कोई यहां पर जगाई नहीं ती आपे अंध्र क्लास के अचीनलावार नहीं बनेते konst थी में याद केंदर काउंट खे जाएंगे तो इसमें किवल आपको एकस्क्लूड दो ही चीजें करनी होती है कि जो जिमनो और जो एंघीओं वह इसमें सामिर नहीं हो सकते वो इससे एकस्क्लूड है कि वो कर्पिटो game नहीं हैं हो फैन्र क्यानिट कि कहानी भी कुछ ऐसी है कि पर आप से पहले के सभी ले तो ब्राइफाइट आ जाएंगे फंजाइ आजाएंगे बैक्टीर आजाएंगे वह सब थेलोफाइट में अंक्रूडए यहां भी सामिल है और अटो ट्रॉफ यह तो एक ग्रूपिंग की बात नहीं थी यह तो अटो सिंथेस्टिस कर पा रहा है उस एंगल से आपको देखन यह नहीं थे तो जो नहीं था हुई आपको बताना था आई देंग यह तो आपका गलत नहीं हुआ होगा कि बोलिए हाँ बिल्कुल जड़तना पत्ती में विवेदी तो नहीं होता है अधिन नहीं वह आप हाइर ब्राइब पर जाएंगे तो वह वहां पर प्रूर्ट नहीं बोलते हैं उनको यह यह जो इसकी स्टार्टिंग वह लेंड हैबिट से स्टार्टिंग आई यह जब तक लाइप पूरी तरह से जमीन पर नहीं है तब तक वहां पर जड़तना पती क्योंकि इन चीजों का जो कनेक्शन है इन चीजों का कनेक्शन वह वास्कुलर सप्लाई से है और उस चीजों का आप आराम से जोड़ सकते हैं टेड़ोफाइट से कि यह गलत नहीं हुआ होगा आप लोगों का ठीच चलों आगे चलते हैं देखिए यहां पर आपको बताना था कि विच फिचर इस कॉमन फॉर एल्गी एंड़ोफाइट तो एल्गी और टेड़ोफाइट को कंपैर करके बताना था कि ऐसा कौन सा फीचर जो दोनों में कॉ हो जाएगा देखो प्लांट बोडी और्गनाजिशन को लेकर के बहुत बड़ा अंतरा भी कह रहे थे कि अंदर यह थैलोफिटिक है और टेड़ोफाइट के अंदर चले जाएंगे तो यह रूट स्टैम और लीफ यह सब इनमें हैं तो यह बातों नहीं हो सकती जूइस प हैं तो हमने काफी सारे प्रकार के अल्टरनेशन अब जनरेशन पड़े हैं ठीक है वहां पर आपको हैप्लोइड भी मिलता है लेकिन मैनली यानि कि पूरे ग्रूप यह पूरे ग्रूप को एक साथ देखें तो मॉस्टली यहां पर हैप्लोइड ही होते हैं और टेड़ोफ देखें तो यह अप्लोइड है और टेडोफाइट और वह टिपलोइड है यह भी नहीं हो सकता मोटलिटी ओफ मैल गैमिट कि जो मैल गैमिट उनके पास मोपनेंट है यह बहुत सही बात है कि चाहें आपके किसी का भी ले लिजी कि कि अभी मतलब एलगी खा ले ले लिजी जी फंजाई के ले लिजी ब्रायो के ले लिजी टेरिडाओ के ले लिजी और और इवन जब आप जिम्नों में चले जाते हैं दो आंद आ пятि बातने पाया जाते पाए जाते हैं prayer तो मॉटेलिटी यहाँ तक है इसके बाद में MOTILITY नहीं है साइकसवगर आगिरा के अंदर सूडो साइफ़ोनों गेमी आने लग जाती है और और अंजयोसप्रम के अंदर तो साइफ़ोनों गेमी आ जाती है तो जहां पर मैल गेमिट को एक ट्यूब से पहुंचाने की वेवस्ता हो जाती है पॉलन ट्यूब बने लग जाती है तो फिर मैल गेमिट चन्ना बंद कर देते हैं तो मॉटलेटी वहां तक है जहां तक साइफोनोगेमी नहीं आई है तो वह चीज आपको अलगी में भी मिलती है फंजाई में भी है ब्राय में भी है टेरिडो में भी है इस चीज को लेकर के साइलगी और टेरिडो बिल्कुल सहम है तो राइट आंसर क्या रहेगा आपका मॉटलेटी ऑफ दा मैल गामेट्स को आइसे तो आप आप कह रहे हैं कि रोड़ोफाइसी के अंदर इस्परमेश्यम बनेगा ना सुनिए बात को रोड़ोफाइसी के जो मैल गेमिट हैं उनक प्लेजिला उनके पास अपसेंट हैं ऐसे आप फंजाई में चलिए फंजाई के अंदर बैसीडियो माई सीट है एसको माई सीट हैं उनके पास नहीं है राइट उनको आप इस्परमेश्यम बोलते हैं या बहोचन के अंदर इस्परमेश्यम बोलते हैं तो वह तो एक्सेप आपको कॉमनली देखना होता है तो कॉमनली देखेंगे तो यह चीज करेक्ट है वरना फिर आप दूसरी दूसरा और कोई ऑफिशन भी नहीं है कि दूसरा कोई बाखी तीन में ऐसी कोई जगह नहीं जहां पर आप एक साथ एक जैसा मान लें इसी कोई जगह भी नहीं थी वहां पर नहीं थी न हां बोलिए तरीका तो यही होता है कि फ्लेजिला क्यों जब तेरने की विवस्था नहीं है तो तेरने वाली देखो हमें पता तो रहता है ऐसा नहीं कि हमें पता नहीं होता है इस त्यारी कर रहा है उसको पता है यह चीजे वह उन जो पर थोड़ा सा ध्यान करें गोल करें या आदा मिनिट रुकें तो उनके उपर सोच सकता है और सोच के आनसर निकाल सकता है लेकिन यह कि जब हम ऐसी चीज़ों को एक दो बार देख लेते हैं या ऐसे आईडिया हमारे क्लियर हो जाते तो फिर अगली बार हम दोखा नहीं सकते हैं यह बड़ा इशू होता है कि आपने पहले बार अटेम्ट किया अगर सही हो जाता तो बहुत ही अच्छी बात थी गलत हो गया तो इसमें कोई बुरा नहीं है अब आपने समझ लिया और फिर आप दुबारा से गलत कर दें आपको यही क्यूशन अगर बाद में रि कि देखो मैं तो आप मैं तो आपको यह सजेस्ट करूँगा कि आप इस टेस्ट का जो डिस्केशन फाइल है यह जैसे आपके साथ शेयर हो जाएगा उसके बाद में आप कोई नौट बुक डाल लीजिए निकाल लीजिए कोई भी आपका तरीका हो तो उसमें मैन मैन चीज आप देखो यहां डिसकेशन से आएगा कि आप चारों पॉइंट को बात कर लेते हो अगली बार क्या पता कि कोई दूसरी चीज़ से पूछा जाए या किसी तीस्री चीज़ से पूछा जाए लाइफ-साइकल से बनाए जा तो भी आप कंप्यार कर ले या एस एक्स और पॉइंट को लेकर बनाए जाए तो भी आप लैए यानि कि जितना ज्यादा हम इस पर काम करें उतना ज्यादा हमें जो यह कह सकते हैं कि जो चुटी चुटी बाते हैं वह हमारी एड हो जाएंगी वह फिर हमारा वही हमारा पुरा होता है संग्राले जैसा वही तो है कि जैसा क्यूशन वेसा हमारे पास हतियार होता है ठीक है ओके चलिए आगे चलते हैं अगले क्यूशन की बात करते हैं यहां पर आपको in cracked पैर कि जहां पर गलत तरीके से पैर बनाय गया है देखो ऐड्रीटिख्टि औन को वाटर नेट्प्रशूप्र में झानते हैं जबती कि ज anyone क करना होगा तो वह दम ऑके दिमाग में वॉर्ट्प्रेलश शेमियंव हैं अंतर को उसका हुआ कि नोन मोटाइल सिनोबियम है इसमें फलेजिला नहीं होते बस ंटो नोन मोटाइल सीनोबियम यह सई मैचिंग है क्लेम अदर मूनास के अंदर पालमेल पाई जाती है यह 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 आपने पड़ाता है जब वाटर डेफिशिंसी हो जाती है तो डॉटर सेल कॉमन जिलेटिनस मैट्रिक्स के अंदर रुख जाती है कुछ समय के लिए जब चीजें सही होती है तो आप इस इंडिपेंडेंट ग्रो कर लेती है तो जब तक अधिशन थ ऐक कि वह जाती है कि साथ में जो ड्राइप जड़ा गया है यह गलत है क्योंकि गलत है क्योंकि कैप सेल थे वह ऊड़ो को नियमें पाई जाती है वोचेरिया को था ज्यादा दियान रखते हैं स्स्चिक एंगल से कि इसमें सेप्टा नहीं पाया जाते है तो स्स्चिक कंडिशन के एंगल से वोचेरिया सही था लेकिन आपको यहाँ कैप से जोड़के बताइह गया तो यह तो गrench यह आपको चाहिये सब्सक्राइब तो यहां पर और कैपसल या निए आपको दो चीजी दियान रखनी पड़ती हैं कि आपको हाइड्रिक्टेवन भी द्यान में हो आपको सिनोबियम भी जानते हो आप पालमिला के बारे में जानते हो अब कपको कैप सेल किसमें होते हैं यह भी पता हो रोगोची अरिया में होती है यह नहीं हो तब आप कर पाते हैं तो ऐसे क्यूशन ज्यादा पहुंचाते हैं आइटिंक ठीक है यह भी तो देखो सारी सारी चीजह होती है एक तो मानले कि आपको जो आंसर वह 100% आता तब तो आपको इदर दर सोचना नहीं होता जब आपको लगता है कि आपको से अंसक्य पर चलते हैं ना क्या करता है ना कर सकते हैं कि आगले किशन पर चलते हैं यह डूर सी ओंउन्स में अगले पंच पूछा गया हpeace है तो यह किसका फिए खास है कि यह किवार्थ ह Parece तो इस तो आपको झाल को याद करते है तो यह तो ग्रिप्रोर्इटिक जो सनोरो में रहते हैं क्राय व्यक्रायों का मतलब जो एक्स्ट्रीम कोड में है लु टेंपरिचर के उपर तो ये तो वो भी नहीं है हाँ ये हाई साल्ट कॉनसंट्रेशन में पाए जाता है नहीं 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 अभी एक मिल्ट रुख जाए मैं बता देता हूं आपको हैलोफिटिक हाई साल्ट कॉंसेंट्रेशन और डूने लिला इसका एक्जामपल है तो यह बिल्कुल से सही बात यह थी कि डूने लिला के कोडिंग यह हैलोफिटिक आलगे आपको ध्यान रखना है फ्रे क्रायो थीक रॉख क्रायो का मतलब होता हि काॉड ना लो टेमप्रेश। के यह दिय हменा यह बात है यह रहते हैं क्ने द्रचिज़वाइट करेंड़ क्रायो को भुख फुल सक्रेश्शन यह लोगत लिक्विट में पहलें हैं इसमें उईद पहूंपर ynन्दर शीजों को कर क्रिप्ट हो गया जैसे आपके पास कोई पैंडराइव था उसमें कोई फाइल थी वह क्रिप्ट हो गई इसका मतलब क्या है कि है तो सही लेकिन दिखता नहीं है यानि कि छिपना या कोई चीज छिप गई हो ऐसा कुछ मतलब क्या हुआ यानि कि जैसे आपने का कि यह सोयल सर्फेस है और कोई अगर इसके नीचे है तो वह क्रिप्टो है वह कैसा है क्रिप्टो जैसे आपने का क्रिप्टो गैम्स क्रिप्टो गैम्स में लाइफ साइकल रोटेट होती है कुछ ना कुछ तो बनता ही होगा लेकिन पहुत छोटी होती है सीड जैसा कुछ होता नहीं लेकिन हमें जितना आराम से बाकी पोदों में दिखता है वैसा हुँ नहीं दिखता है उन्हें नहीं तो आप उसके लिले ट्लाइप कुछ तो क्रिप्टो का मतलब जो स्वाइल सर्फेस के नीचे है वो क्रिप्टो है और जो एक्स्ट्रीम कोड का कनेक्शन है वो क्रायों से है ठीक है न कि आइधिंग को इस्यू नहीं होना चाहिए कि लिए नहीं किसकी अधिंग कि इसले नहीं तो वैसे जोड़ दिया आपने कि जो सेलाइन कंडिशन होते हो क्या होती है अच्छा चलो अची बात हमारे पास क्या है कि वेट टार्गेट तो है एक अब इनपुट है हमारे पास कई सारे आपने बुक से देख लिया चलो ठीक आपको याद addiction और कुशन से Connect हो गया तो वह हर चीज आपके काम की है अब ऐसा भी नहीं होता कि को युड लोग उसी को ले लेते लोग यहें कि इस लोग थे सारे लोग उसी को त्यार करते से क्यूंध यह। आपका यहां से भी लिया यहां से भी लिया यहां से भी लिया ऐसे तो वह आप अगर जोड लेते हैं यह यह हमारे लिए चाहीं होती है ठीक है ओके चलिए आगे चलते हैं यह अगला जो क्यूशन था कि वाटर ब्लूम को कौच करने वाला जो एल्गी है माइक्रो सिस्टेस यह कहां से बिलॉंग करता है तो यह तो बिल्कुल डायरेक्ट फोरवर्ड है आइधिंक आपने गलत भी नहीं किया होगा क्योंकि हमने क्लासे के अंदर बहुत ज्यादा बातें किया साइन फाइसी की साइन फाइसी की साइद जितनी जर्रतियों से प्रेश हुआ तक previst, में लोग君 ने पूछता आप मेंसे किसी ने पूछता कि मैंक्रों माक्रों को हां यह उसे पूछीतं यह का मामला था कोई दिक्कत नहीं प्रैक्टिस कर रहे हैं आप लोग तो प्रैक्टिस से यह सारी चीजे इंप्रूफ हो जाती है सारे जितने भी यह मानले की माइनस माइनस है नहीं चुटे-चुटे से यह सब हट जाएंगे यह सब प्लस में कनवर्ट हो जाएंगे और अब यह दुबारा यह क्यूशन था कि वाट इस रॉंग अबाउट वोचेरिया तो वोचेरिया को लेकर के गलत बात क्या है तो वोच स्ट्रेटम को होड़ फास से पकड़ के रखता है और इसमें खूब सारे न्युक्ली ऐसे सीनोसिटिक प्रजेंट होते हैं तो अगर आपको इसा पिक्चर भी ध्यान रहे जाए तो बस आपका काम दो हो गया राइट को कॉलोनी तो बनाता नहीं है इंडिवीज्वीज्व खीक होता है यह वोर सफस के ऊपर आराम से न्युक्लिय होते हैं ओर यहां पर की फ्वार्मieneशन इसमें होती है यह कोई पर फ्रो होनेशन प्रख सकते हैं हुसाइन नों बैक्टियर अलांगे लेकिन सोयल पर ग्रों करने कि यसा आप से दोनों करते हैं हाँ लेकिन कॉलोंटी नहीं बनाता अब कॉलोंट नहीं बनाता वह चीज आपको इससे याद रहेगी अगर आपको ऐसा पिक्चर दिमाग में है कि वह चेरिया देखता है ऐसी कोई को अपने देखी नहीं तो आप इसको कर देंगे आराम से गलत तो नहीं वाता गलत तो नहीं वाता नहीं अब गलत था क्या तो क्या आपने क्या गलती की दिश्में अगला क्यूशन था कि विच फीचर डज नॉट बिलॉंग टू साइनोफाइस से रिस्ता नहीं रखता वो कौन सी बात है देखे लीटो फिटिक तो होते हैं चटानों के ऊपर इवारों से थो थो माइको भ्याइंट हम कहते हैं कि मुस्ली तो सायन लिए उसके बाद में थोड़े बहुत मेम्बर क्ले भी उते हैं टो चलो नहीं ने की यह दो माइको भी लिख दिया अधीड फायल भी होते हैं एक्स्ट्रीम टेंपरचर के ओपर भी सर्वाइब कर सकते हैं यह फीचर बिए इनके पास होते हैं और सेक्ष रिप्डक्षन इपे नहीं होता सायन फाइसे के इंदर सैक्षोरी परदक्ष्ण अब सेंट वता तो जो भिलॉंग नहीं करती वह इसको नहीं नहीं नहींडियोंट न मेरे भी दिमांग मेसी राए क्योंकि नुद्फ बेंट दिमांग वैक्षणियोंट पांगान सब्सक्राइलियां होगा आपका क्यूशन यह गलत नहीं होना चाहिए क्योंकि साइनोफाइशी में सेक्षो रिप्रडक्शन नहीं है यह तो सिंपल से बात थी ठीक है चूज दा क्रेक्ट प्यार एलगी के लिए बिल्कुल सही बात क्या है वो आपको स्लेट करने क्रेक्ट तो लीटोफाइड जो होते हैं वो स्वैल सर्फेस के ओपर येस स्वैल सर्फेस के ओपर कह सकते हैं रॉक के ओपर कह सकते हैं दीवारो यह था चूज़ दा करेक्ट प्यार और एपी फ्लॉई फाइट इसके लिए क्या था और ट्री बर्क की जो छाल होती है क्लास में आपको यह बताया गया था कि छाल के अंदर जो सेकंडरी फ्लॉई बगरा है वह इंक्लूड होते हैं ठीक ना तो फ्लॉई से आप फ्लॉई फ्लॉई फाइट है वह जो देखा जाये तो ट्रॉपिकल एरिया होते हैं वहां पे खूब सारी नम्य होते हैं वहां के जंगलों में जो पेड़ों की छाल है उसके ओपर यह ऐसे बात है ठीक है आगे छलिए यह है क्रिप्टो और यह स्नो अब आप समझ गए होंगे कि क्रिप्टो का स्नो से कनेक्शन नहीं है क्रायों का क्रायों का था इससे क्यों चूल्दा करेक्ट प्यर फोरल गी कि सही यूगम कौन सा है कि यह वालों के लिए सही यूगम का चैन कीजिए यह इसकी दिवासा और और यह था आपका कि सैपोफिटिक कि सैपोफिटिक क्यों इंटर टाइडल रॉक्स यह भी गलत है क्योंकि सैपोफिटिक कौन होते हैं सैपोफिटिक वह μα suspicious कि प्योंकि स्वेस के अपर ग्रो करने वाले कि वह सेपोफिटिक अलगी नहीं होते है अगर आप एल्गी की बात कर रहे हो तो एल्गी में सैप्रो वर्ड नहीं यूज़ हो सकता है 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 यह नाम होता उनके लिए बैन्थोस तो यह भी गलत पैर है चीक है क्रिप्टोफिटिक और स्नो सर्फेस यह भी गलत पैर है और यह ट्री बार्क यह बिल्कुल सही है और लिटोफिटिक तो आप इसमें थोड़ा सा इनके बीच में कंपैर करते हैं तो आप सोईल को एलिमिनेट कर लीजी आप सोईल को मत यूज़ कीजिए क्योंकि सब्सक्राइब को रोक के लिए लेते हैं उसके अकोडिंग देखें तो यह भी गलत है बट यह किसी हाल में गलत नहीं हो सकता एपी फ्लॉई फाइट और बार्क अगर आपको दे दिया तो यह हर हाल में सही है बाखी को कहीं ना कहीं किसनी किसे एंगल के उपर आपको गलत साबित करना ही था तो आप कर सकते हैं तो जो चीज यहां पर आपको क्रेक्ट पैर में सेलेक्ट करने थी वह आपके पास रह दाएगा ऑपसर अबश्ट टू यह किनका गलत वाद था था थी को दिकत नहीं है ना क्योंकि वह तो फिर आपको क्रिप्ट और ग्रायों उसमें अभी दिकत भी दिकत नहीं है ना ठीक आइटिंग दिस इदा प्यूशन नमबर 9 कि पूछी आपसे ना आभासी साखन जो आ हमने बात किया था जब हम थैलस और्गनाशन को पढ़ रहे थे तो बॉट्रे को इस पर मम देखो इसको आप याद रखते हैं हेट्रोट्राइकस है बीट के लिए इसमें आपने कहा कि कैपसेल पाई जाती है फिर इसके अंदर नैनेंडियम भी पाया जाता है तो इसकी बातें कुछ अलग हैं इसमें स्यूडो ब्रांचिंग कोई कनेक्शन नहीं ही तो अन ब्रांच फिलामेंट होता है इसका अन ब्रांच फिलामेंट है इसके पास जिसमें कैपसेल पाई जाती है यह हेट्रोट्राइकस है तो इसमें तो इरेक्ट और प्रोस्टेट दोनों ब्रांच पाई जाती है और ट्र्यू ब्रांच होती हूं इरेक्ट और होरिजॉन्टल दोनों प्रकार की ट्र्यू का तो कोई connection ही नहीं था इससे तो ठीक है क्लेड़ो फॉरा के अंदर भी ब्रांच वैल ब्रांच्ट अल्गी है यह भी हाँ इस काईटो निमा की बात करें तो यह साइन ओफाइसी का मेंबर है और इसके अंदर आपको शूड़ो ब्रांचिंग देखने को मिलती है कारण क्या था कि इसके जो filament होते हैं वह filament आपस में एक मैट्रिक्स की वज़े से इस परकार से लगे रहते हैं कि हमें लगता है कि जैसे कोई की ब्रांचों तो शूड़ो ब्रांचिंग के पॉइंट व्यू से जो सही है वो क्यों है इसका इटो निमा ठीक है आगे चलते हैं यह रहेगा आपका अगला क्यूजिशन कि आपको यहां पर इनक्रेक्ट एस्सोशीशन ढूंड़ना है कि ऐसा कौन सा पैरिंग किया हुआ है जो गलत है राइट तो नॉस्टो की बात करें और साइकस की कॉर्लोड रूट्स के बात करें तो साइकस की कॉर् जाएट कडिगा फाए जाती है तो नॉस्टो को नहीं हम वहां पे तो यह बात गलत है ऑना तो न कि पत्ति tallis की नीचे की साइड में कुछ मूसी बेजनास के विटी होती है और इन के अंदर नॉस टॉक के फिलामेंट प्रजेंट तो यह बात भी सही है और एना बीना साइककस की कॉर्ले डूटी प्रजेंट होता है तो कंफूजन तो के वल आपको इनहीं को लेकर के था यानिकि नॉस्टोक है या कौन है तो अलांकि ठीक है भी चलो अभी हमने आपने अपने अल्गी की पड़ी है तो साइकस के रिगार्डिंग आपका अगर है तो जाइज भी है कि आपको नहीं पता होगा इसलिए आप ऐसे गल्दी कर सकते हैं लेकिन आप तो ध्यान रखें कि एना भी ना साइकेटी है वह कॉर्लर डूट का जो मिडल कोटेक्स होता है उसकी सेल्स में पाए जाती है ना कि अनॉस्टोक पाए जाता है ठीक है और टन्लेस पिगमेंट कि अजो सिस्टम मैं उसको लेकर ख혜ए कौन से ग्रूप Esp सेम हैं कि आपको गुरुप दिया गया है और आपको पिग्मेंट के हसाब से देखना है यह नहीं तो राद एलुगी में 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 पिग्मेंट कौन है बटाना टिए मैन पिग्मेंट ठीक है वह आप कलर की हसा आप से और ब्रावन एलकी में utilizz अज्छ दूरोर्मट्टे कौन ऐस प्लायोफिल ए और सी ऑर टायाटम्स में कौण ए को नहीं दूराल होगा मैछ घृप्ह防 भिखा अफने ऐसे उग्नाक्त के अंदर कौन है what a email के बारा से आई है और पहुछों हुआ है यह यहां पर फिर बैक्टिर्ट्र्टर क्लोरूरुंफिल है है यह तो मैच्हक्ट करने का मतलब भी नहीं है तो सिमिलेटी के पॉइंट्ट वह पुछ आएंगा कि और यह एक अच्छा क्यूशन था है ठीक यह बहु बात आ गई कि अगर कम्प्लीटली अप्सेंट इन दा लाइफ आफ तो ब्लू ग्रीन अलगी के अंदर यह कंप्लीट अप्सेंट ही होते हैं और रेड अलगी के अंदर यह कंप्लीट अप्सेंट ही होते हैं तो यह दोनों ही इसके सही हैं यानि कि बहुत ब्लू ग्रीन एंड रेड अलगी और इसका यहां पर कोई मतलब नहीं है यह नाइट हेला तो कारा का बड़ा भाई है यह भी केरली से बिलॉंग करता है स्टॉन वाइट के रूपने आप इसको भी त्यान में रख सकते हैं यह केरली का मेंबर है इसका कनेक्शन नहीं है वहां पर तो फ्लेजिलेट स्ट्रेक्चर सा हो बनती है तो यह नहीं हो सकता तो कन्फफ़जन इस बात का हो सकता है कि आप ब्लूग्रीन को करें तो अ है गलत तो नहीं होगा अपका है थीक है हेट्रोसिस्ट बिल्कुल सही होना चीज़ है था आपका है हेट्रोसिस्ट बिल्कुल सीधी से बात है कि जो filamentous cyanobacteria होते हैं कि जो filamentous cyanobacteria हैं उन ude मिलेगा और उसमें आपको पास option है Nostok to Nostok की था correct answer यह है चिख कर देखें यह आपसे पूछा गया तZe कि मौस ट्य नगी के अंदर यानि की पूरे group को द्यान है रखते हुए ना मॉस्ट एलगी के अंदर इस्टॉड फूड क्या है ऑनकी सेलवल का कंपोनेंट है ठीक है ग्लाइकोजन मैं नहीं रिजरॉड नहीं है और इस टार्च मैंन कंपोनेंट नहीं यह आप तो यहां भी आप थोड़ा सा कन्फूजन सैलोलोज को को ले करके स्टार्च के साथ में ओयल को ले करके ऐसा कुछ फील कर सकते थे बाकि आपको ध्यान इसी प्रकार से रखना है ठीक है हाँ तो आपको लगा कि प्लांट है यह तो सेलूलोज होना चाहिए आपने देखा कि वह स्टोड फूड नहीं है वह स्ट्रक्चर हो यह तो से हम यह भी बहतरीं क्यूशन था कि क्लेम आइडोस मोनास के पॉइंट डवी से देखिए रिदक्शन डिविजन टैग प्लेंस एडदा टाइम ऑफ कि रिदक्शन डिविजन कब होता है तो रिदक्शन डिविजन के तो जो मैल एंड फिमेल गैमिट है वो जुड़कर के जा करता है तो उसके बाद में रिदक्शन डिविजन वहां होता है क्योंकि जो मैन हम क्लेम आइडोस मोनास की बात करते हैं तो वह कैसा है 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 तो आप जाएगोट से हैपलेड बनाना चाहते है ठीक है वेसे याद रखने की कोई जूर्त नहीं है आप यह से ध्यान में रखें कि क्लेम आइडोस मुनास की जो सहल होती है वह है और है तो फिर आप वेसे भी ध्यान रख सकते हैं कि इसकी लाइफ सेकल कैसी होगी है पहला थी होगी है और है प्लॉंटी घंटे को थी इसमें क्वल जाए डटकेस होती है जो को रीप्रेजेंट करती है और वुटको बनाएगे तो रेडेक्शन एगयेड तो ऐसा हो यह नहीं सकता रेडेक्शन ढूंगा जब जाए गोंट जर्मिनेट करए एं जाइगवर्य कि यहां तो कोई दिक्कत ही नहीं थी कह रही है तो बहुत सिंपल लेवल कर रह गया था क्योंकि देखो पेपर में जरुरी होता है कि कुछ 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 इतने आसान भी होने चाहिए कि ऐसा भी नहीं कि बेस्टुडेंट को लगे किया में सारे कुछ गलत हो गए तो जानवों के दिये रहे होते हैं कि अगार और कोई था ही नहीं कर रहे हो यह उनके लिए सोचने की बात नहीं थी चले चली यह था कि कोराल रीफ जो होती हैं उन में जो सहजी मिलता है MY और वो भी कौन सा जू जा लेग। संधर तो कोराल रीप के अंदर चो जो कॉध स्यलोइड होते हैं वह पाए जाते मैंली जो कोरोलोड के मेंबर हैं जो पॉलिप्स के साथ में क्योंकि को रिप बनती है तो उसमें मैंनली पॉलिप्स होते हैं और उनके साथ में हमारे जुड़ करके कोराल रिप की की फॉर्मेशन होती है तो मॉस्ट्री जो कॉर्रोड अलगी है वो तो है रोड़ फाइसी के मेंबर उनकी बात नहीं हो रही है यहां पर तो इस पेशल पूछा गया था कि जो जू जैन थैली है जो की एक प्रकास से देखा जाए तो एंडो जॉइक अलगी का भी एक्जामप सब्सक्राइब को देखेंगे ना तो आप रोड़ो फाइसी टिक कर देंगे तब आपका क्यूशन यह गलत हो जाएगा कि ठीक है कि हाथ आपने को राल रीफ को लोड़ एलगी ओनली वह होते है इसलिए कि आपने गलत ठीक है यह थोड़ा सा कॉंसेप्ट वाली सी बात है कि आगर आपको यह पूरे ग्रुप के बारे में कैसी ठीक होती है वो पता हो तो आप ऐसे क्यूशन कर देंगे के नॉन टेक्सओनोमिक ट्रमलगी कि यह जो एक नॉन टेक्सओनोमिक गॡुप है इस ग्रुप को लगी नाम दिया गया है तो इसका मतलब किया है रैफल इसका अभी प्राय क्या है तो यह यूख यानि कि जब यह फोटोसिंदेसिस करते हैं तो ऑक्षिजन प्रड्यूस करते हैं तो यह बात तो सही है अब इसको गलत थेराने के पीछे एक ही चीज हो सकती है कि आप कहें कि भी जो साइनो बैक्टीरिया है वो तो प्रोखेरिटिक है तो एक बार इस चीज को आप रख लीजे साइड में अगर आपको साइनो बैक्टीरिया वाली चीज के ओपर दिमाग लगाने का है तो आप उसको साइड में रख लो एक बार एड कर लो उसको चलो ठीक है बाकी बात हैं सवहीती इस अर्गशम में सारे के सारे जितने वी अल् वास्कुलर टिश्यू का तो यहां कोई लेना देना नहीं हो सकता है अल्गी में तो चाहिए वो कोई सा भी अल्गी हो और जब आपने कहा दिया कि यह सेकंड वाल आप्शन नहीं है तो दोनों ही सही बात हो जाएंगी यह तो हो इनी सकता कैस्ट में से कोई सी भी बात सही क्योंकि वैसे आप सायनो बैक्टीरा को बैक्टीरा में इंक्लूड करते हैं तो यह ज्यादा क्रेक्ट बात कहा रहेगी कि यूकरियोट से जिनमें क्लॉरोफिल एभी है और फ्रॉटों जैसे करते हैं तो अक्षिजन निकालते भी है ठीक है अगले क्यूशन को देखी कि इसके अंगल से आपको ध्यान रखना है कि जो स्पायरूली ना इसको हम अंज्यूम करते हैं ठीक है यह झाफिस्पल सा था कि पॉलिस ऐफोन्या का जो आल कलर है वह मैंली किसके वजह से रैड कलर यह रॉड़को लाल होता है वो तो इरिथ्रीन की वज़े से होता है और यह है फाइको इरिथ्रीन और रोड़ो फाइसी में है तो आप क्या बोलेंगी आर फाइको इरिथ्रीन ठीक है सी फाइको इरिथ्रीन यह रैड कलर के लिए नहीं है जो ब्लू जो टिंग होती है जो ब्लू इस कलर इन के लिए होता है और इनका connection यह था ना तो सी that connection यह साइन उफ इस से है और इस सी phycosine इनका connection भी is slogan ऐस से है और इस आररख using connection ब्रोड़ो फैस एए लेकिन रोर्डो के लाल रंग का connection आरख है को데 edar Terrinen से अपका ही होगा आपका चिक यह अच्छा था कि आपके पास सब क्या लोजिक है कि इस पारोगारा अलग है कुछ डिफर करता है किसे मौस प्रोटोनीमा से तो जो मौस के अंदर जो प्रोटोनीमा होती है कि जो प्रात्मिक तंतु बनता है कि उस प्रात्मिक तंतु खूँ आप इस पारोगारा की फिलामेंट से कंपेर खरें तो किस चीज को लेकर के अंतर है तो यहां पर आंसर है पारेनोइट्स कि इस पारेनोइट्स प्रिजेंट है कि क्यों कि नहीं ऐसा तो नहीं अच्छा ऐसा था कि चलो फिर उसको वहां उसमें फिर फीडिंग में दिख्कत रही होगी कि ठीक चलो यह तो कोई नहीं न वैसे तो आपका वैसे इस्यू नहीं होना चीक्विशन के अंतर चलिए आगे चलते हैं ऐसे था यह थोड़ा इस्ट्री को लेकर के क्यूशन था कि अलगी सब्द जो था फॉर दा फैस्स टाइम हूँ यूज डा टार्म अलगी जो सब्द है इसका इस्तिमाल सबसे पहले जो किया था वह लीनियस ने किया है और लीनियस में जब अपना क्लास्फिकेशन दिया था तो उसमें जो क्लास बनाए थी नहोंने क्रिप्टो गैमिया उसमें सबसे पहले इन्होंने एलगी वर्ड का इस्तेमाल किया है तो इसका connection lineage से है Smith का classification से है इनका classification से यह father के रूप में जाने जाते हैं लेकिन word खो इस्तेमाल करने वाला literature के अंदर कि जो लिखी वी चीज़ें होते हैं उनमें सबसे पहले algae नाम किसने यूज किया होगा ऐसा कुछ तो वह lineage के credit में जाता है अब यह था कि जो फटाइल सेल्स हैं फटाइल सेल्स नौट एंड क्लोजड बाई स्ट्राइल सेल्स आर प्रेजेंट इन यानि कि फटाइल सेल्स तो हो लेकिन उनके पास बंद है कोशिकाओं का जैकेट ना हो बंद है जैकेट का अभाव तो यह मामला थेलोफाइट का होता है इस प्रमेटोफाइट के अंदर आप पर किन को लेते हैं कौन से पोदे आते हैं इस प्रमेटोफाइट सीड सीड बियरिंग प्लांट आते हैं तो यह जिमनों दोनों आ जाएंगे टेड़ोफाइट टेड़ोफाइट के अंदर तो पाया जाता है और और इसको नहीं कर पाएंगे तो ज्यादा क्रेक्ट जो है कि नॉट एंप्लोज बाइस ट्राइल सेल्स इसमें आप ऐलगी फ अब वह इसवे फार्ट है अब आप आपंगे कि सब्सकर पाये जाते हैं तो आप का एंसर क्या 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 करने पाई ऍप्लफ पर उसके के Бड़ा ग्रूप पर उसके सबी मेंपर्स केंद्र यह चीज़ नहीं होती है ठीक है यह तो एक प्रकार का इन्फॉर्मेटिव कुईशन था कि चलो ऐसे कुछ जब स्टुडेंट करता है तो उसकी कुछ बातें क्यूशन करने से क्लियर होती है इसमें आंस्पर कुछ नहीं देना होता है कि ऐसा कौन सा क्रेक्टर या एक से ज्यादा क्रेक्टर है जो थे नहीं होती है उनकी वाश्कुल सिस्टम नहीं पाया जाता यह भी सही बात है युनिसेलर सेक्स ओर्गंस विदाउट जैकिट इसे यह बात होगी न तो यह चीज तो चलो चीक है यह तो सिंपल से बात थी लेकिन अपसेंस वाश्कुल सिस्टम यह थेलो फाइटा से लिए तो यह कुछ चीज़ा आप इसमें एड कर सकते हैं कि जब आप ऐसे कुशन करते हैं तो बस कुशन कुछ नहीं था यह था कि आपने जो त्यार किया था वो बस आप रिवाइज कर लेते हैं बस है गलत थोड़ी था आपका ठीक है अगला कुशन था कि कि इन विच क्लास ओफ एलगी क्लॉरोफिल भी इस प्रजेंट तो आपको सोचना नहीं पड़ेगा न कि लॉरॉफाइज सी इस कांज़व कि यह कि दो तिन बार ऐसे काम हो जाते हैं तो फिर ऐसा लगता है कि बस अब दिक्कत नहीं रहने वाली है नहीं ओके विच्ट फॉलोविंग और परासिटिक अलगी तो यह तो आपने देखा है ता कि जो से फैलरोस वाइरस अंस है यह चाहे चाहे के पोदें हो या कौफी के पोदें हो उन पे रैड रस्ट डिजीज कोज करता है तो यह तो परासिटिक है इसी प्रकास से यह दू यह ज़ी का ही एक्ञामपल है लेकिन यह यह प्रहशेटी किस पहोता है यह रोडवाइशी के मैंबर्स के उपर पैरासाइट है पर्टिपलर जो एक अल्गी है दिस इज ओडन थैलिया ओडन थैलिया यह उसके उपर एजे परसाइट ग्रो करता है तो सेफेलरोस हमें डारेक्टली हम काफी बार इसके बातें कर चुके हैं कमड़िशन एक्जाम में भी क्यूशन रहते हैं तो इसको हम जानते हैं इसको भी अव्यापन एड़ कर लें कि चलो यह भी सामने आया तो इस बार आपम एंध्यान रहना चाहिए कि यह भी परसकेिक एक्जाम्पल तो दोनों ही परसीटीक एक्जाम्पल और नन अपदाबग को करने का उप्शन ही नहीं था कि कि सिपहले रोश्तू था ही न आपके पास क् प्रवी यह ला आई थिंग प्लोरोफाइसी कही रहना चाहिए बड़ यह रोडोफाइसी के जो मैंबर्स है उनके ओपर एज़ पर ग्रोव करता है इसके ओपर यह देखने को मिलता है ठीक है यहां भी कोई दिक्कत नहीं थी आपको साहथ कि जो सी वीड्स हैं उसके रूप में मैंली जो जाइंट थैलाई होते हैं काफी बड़े आकार के जो थैलस होते हैं उनको काउंट किया जाता है और उसमें आते हैं आपके फ्योफाइसी के मैंबर यानि कि ब्राउन एल की ठीक है यह सबसे जादा गहराई पे मिलने वाले हैं डिपेस्ट अक्रीक है और यह सबसे बड़े आकार के थैलस के लिए जानेंगे यह जानेंगे है और यह व्व wszystkने जाएंगे अ जयो अंग से अनों कुछ हैं कि कॉमन चीजें हैं जो हमने पता रहे ने चुशिंए के और ये था कि इन में से कौन सा एल्गी मलेरिया को कंट्रोल करने के लिए मलेयरिया को से कंट्रोल करने का मतलब कि यह है कि ऐसे कौन से हैं जिन इसे कोई ऐसा chemical product हो जो कैसा हो हूर्न जाहलो जो मस्किट्यों के लार्वा होते हैं उनको खिल कर दे मस्किट्य यह REPो किल करने की कैपसिटि जिसके पास हो जाएगा और आसा कौन है वह नाटेला चाहिए और कारा के भी पास ऐसी प्रोपर्टी है और यह दोनों ही के मेंबर हैं और इनको आप स्टॉन वर्टस से भी जोड़के रखोगे तो निन्वे से कौन सा कथन स्टॉन वर्टस के लिए सही नहीं है है ना ऐसी पूछे जाए तो लार्वी साइडल प्रोपेटी इनके पास होती है तो यह तो सही बात है ना यहां पर कोई दिकत नहीं थी क्योंकि जो चावल के खेत होते हैं उनमें बायो फटलाइजर के रूप में नाइट्रोजन का जो अमाउंट उसको बढ़ाने के लिए आपको वह एलगी चीए जो और नाइट्रोजन फिक्सेशन करने के लिए हम किसका ध्यान रखते हैं नौस्टॉक ठीक है कोई दिकत नहीं थी यहां तो डारेक्टी था ठीक है आईडिन हो पोटेशियम हो मैगनेशियम हो यानि कि मिनरल्स की बात हो तो मिनरल्स का जो अमाउंट है वह सबसे ज़्याद आपको कहां देखने को मिलते हैं द्यार सीवीड्स फियोफाइसी क्यों नहीं वह भी तो समुदर में है रोड़ोफाइसी क्यों नहीं में रहते हैं थे समुदर में रहते हुए है प Bowl में रहते हैं यह उनको निकालना मुश्किल हो अईसी बात क्या है कि एक उनके थेलर्स च्टे हैं ऑपो क्यांसी स्मॉल है ना बिघ थोड़ी उनson jacky है तो जब आपको प्राप्त करने की बात होगे आपको कोई प्रोड़क्ट चीए तो आपको कितना सारा क्लेक्ट करना पड़ेगा यह ज्यादा करने पड़ेंगे और यहां कुछ एक थेदस्स में ही आपको खूब सारा आयडिन और खूब सारा प्रोटेशन मिल जाएगा होते हैं और उसका ऑक्षिडेशन कि जब उसको डिस्ट्रोई करने के बात आती है उसको जब उसका होता है तो ऐसे पॉंड्स के अंदर ऐसे कौन है जो बहुत ही शांदार लक्जिरेंट खा मतब शांदार ग्रोथ चो होती है कि खूब सारी ग्रोथ कि आराम से जो ग्रोथ करते हैं फो कौन है अन्सकिप क्लॉरि लखी बीडु पाए जाती है स्केंडैस्टमस भी पाया जाता है ने कि ये सब आईसे अलगी है जो सैवेस्वेस्ट्रीटमेंट के लिए कांद में ले जाते है इनको आप civis treatment से भी जोड़ सकते हैं इसी प्रकार से था कि विच एलगी इस यूजट इन बायोलोजिकल रिसर्च की रिसर्च के पॉइंट वीज से और बायोजिकल रिसर्च के पॉइंट वीज से कौन सा एलगी इस्तेमाल होता है तो जो genetic studies होते हैं नुक्लिस को लेकर के जो उते हैं क्रोमोजोम्स को लेकर के जो इसको यूजद करते हैं वेलोणिया जो है ये इस सिंगल सैल single cell green algae है और इसका जो आकार है वो काफी बड़ा होता है फुक्बोल की तरह होता है काफी बड़ा आकार होता है और इसको अपन bubble algae के नाम से भी जानते है इसका दूसरा नाम bubble algae भी है तो इसके पास काफी बड़ी काफी एक ही कोशिका होते है वो काफी बड़ी होती है जाइंट सेल है और सिंगल सेल है तो काफी बड़ी कोशिका है और एक ही कोशिका है और इतनी बड़ी है कि इसको आप एक bubble के रूप में देख सकते हैं ठीक है तो कारण क्या था कि इसका जो membrane है उस membrane को काम में लिया जाता है पर्मेबिल्टी स्टेडीज के लिए कि कोई भी आएन है मॉलिक्षूल है वो मेंब्रेन के आरपार जाता है नहीं जाता या उसके बारे में स्टेडीज करनी हो तो मेंब्रेन ट्रांसपोर्ट को लेकर कि जो स्टेडीज होती है इस सिस्टम की पांवरी आउट स्ट्रास्थिस्टम है जो कि असके पार बहुत बड़ी मैंबरेन हैं और इएक इस पर सब्सक्राइब ऑट है तो जादा रिए तो और उसप्सक्रांज अंग === कि अम्णिंप नहीं करने के लिए हैं तो तीनों ही काम में आते हैं तो आल अप देज यह क्रेक्ट आंसर हो जाएगा कि आइधिंग आपको वैलोनिया के लिए थोड़ा बहुत कंफूजन रहा होगा कि पता रहना चाहिए कि जैनेटिक स्टडीज में कौन सा इस्तेमाल होता है कि मेंब्रेंट ट्रांसपोर्ड में कौन सा है जिसे सुमेलित करने का क्यूशन आजाए तो अच्छी बात है आपको पता रहेगा तो भी तो करेंगे सुमेलित हो सकता है कि आपके एक्जाम से ठीक पहले जो मौक टैस्ट सिरीज हमारी रहेगी उसमें यह क्यूशन थोड़ी आएंगे अब इनमें तो चैंजेज हो गए तो आप थब पता चलेगा कि आपने पढ़ा तो था लेकिन से ठीक पहले आपकी कहानी कैसी है और यह उन्हें पता चलेगए आपकी तब पर लगेगा कि चौनों के प्लoth ओंते स्वए आपकर आपने मिस्याइंowan वो दुबारा आपको एड़ करने को मिल जाएंगी ठीक वाटर ब्लूम्स जनरली किनके दुबारा होता है तो यह तो ब्लू-ग्रीन अलगी है है राइट पाइरिनोइट्स क्या है तो यह तो संचित भुज्य पदार्त का एक रूप है कि जो एक्स्ट्रा फोटो सिंथेट होते हैं उनको जमा कर देती है कोशिका और जमा करने का एक तरीका होता है कि सेंटर के अंदर तो प्रोटीन होती है और उसके बाहर कर्भfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfrfr और बाहर कार्बोहाइड्रेट की पड़ते हैं यानि कि स्टार्च है ठीक कोई दिकत नहीं थी यहां भी साहिद फिर था कि जो एलजी नेट्स हैं यानि कि एलजीनिक एसिड आप ध्यान रख सकते हैं एलजीनिक एसिड तो इनको तो आप जो फियो फाइसी के मेंबर हैं फियो फाइसी के मेंबर की जो सैल वोल होती है उससे प्राप्त करते हैं तो एक्स्ट्रेक्टेड फॉम सेल वोल ऑफ ब्राउन एलगी तो ब्राउन एलगी की सेल वोल से हमें यह प्राप्त होता है तो यह थे आपके 35 क्यूश्चन एक पर के आपके टाइमिंग कर लिया है और अब दूसरा काम आपका यह हो गया है कि आप इसको डिसकस भी कर चुके है तो एप पे जाकर आप अपनी प्रफोर्मेंस को देख लीजिएगा और देन आफ्टर आप इस डिस्कुशन वीडियो जो कि आप आपको एप पे मिल जाएगा तो आप एप पे इस वीडियो को दुबारा देखें और जहां आपको डाउट हुआ था क्योंकि यह जो क्यूशन से आप चाहें तो उनका प्रिंट निकलवा लीजी ज्यादा अच्छा तो यह रहेगा कि आप प्रिंट निकलवा लो और एक प्रॉपर फाइल बना लीजी और उस फाइल के अंदर टेस्ट वाइज कि एक जिसे बोटनी का टेस्ट आ रहा है जो में आ जाएंगे और फिर आप उसको अपने पैन से आपका जो भी तरीका होता है उससे आप उसमें एडिशनल नौट और लिखो उसमें होता है कि जैसे टीचर समझाता है तो टीचर को कई बार ये भी होता है कि चलो ये बात बताने लाइक नहीं थी टीचर उसको मिस्ट भ अगर ये चीज कागज पर नहीं होगी इसका प्रिंट आउट आपके पास नहीं होगा तो वह काम आप कर नहीं पाएंगे और ऐसे काम करने के लिए मैं आपको सजिच्ट करूँ तो आप एक फ्री टाइम का मतलब ये है कि मालजी फिए आपके पास एक घंटे का टाइम और प्रिंट लेकर के वन आवर डिसाइड कर लो और उस समय पे आप सारी चीजों को कट आफ कर दो मोबाइल फॉन किसे बात करना वो सब बंद कर दो और सबसे पहले इस प्रिंट को आप चेक करो लुक जहाँ जहां दिक्कत आ रहे उसको आप जो भी आपके इस्यू आए थे उन इस्यू कहां ट्रक करो एक रैट और टीक करखे उनको कर ओ और फिर पहां को लगता एक काम पुरा कर लीजिए पिर आपको लगता है कि हमारे पास 35 क्यूशन थे 35 क्यूशन में से पांच क्यूशन ऐसे हैं जिन पर अभी भी मुझे कुछ कंफ्यूजन आ रहा है तो उन पांच क्यूशन के लिए दुबारा से जाओ एप पे जाकर करके आप वीडियो देखो ठीक है एप पर ही ृपके पास पर प्रेश पडा है डिसकस्टन का फिर भी कुछ डाओट है तो आप के पास कोई होगी मुझे बता है उन सब लेकिन आपके यहां पर यह कम आपको ज्याद से ज्यादा, 40 मिनिट में, 30 मिनिट में आप इसा काम कर दोगे, दुबारा से करोगे तो आपको 20 मिनिट ही लग रही है, मुझे पता इस चीज का, ठीक है, लेकिन आप इन चीज़ों को दुबारा देखो, दुबारा डिस्कुश एक घंटे का टाइम फ्री आया या 20 मिनट का टाइम फ्री आया या आप रात को सो रहते तब आपको 20 मिनट का टाइम आपके पास है या कभी भी हो सकता है तो आप उसको दुबारा देखो रिलुक और जो क्यूशन आपने टिक किये थे ना उनको तो आप ऐसा कोई हाइलाइट कर दो कि पूरे पेज के अपर वो तो साफ दिखने चीए और उसमें भी कौन से ऑप्शन में दिक्कत आए थी उस ऑप्शन को भी आप टिक कर दो आपको पता लगे कि यह मामला था पहले कि छुटी जो मिस्टैक जिनको आप मतलब प्रॉब्लम के रूप में वह आपके सामने आज सकते हैं पेपर में तो वह चीज़ें आपकी सारी साफ हो जाएंगे धीरे धीरे यह काम बढ़ेगा ना तो यह काम जैसे इतना सारा हमारा जो इस पूरे सीरीज में जो क्यूशन क कामने रखा है discussion का रखा है तो यह चीज आपको क्योंकि देखो यहां almost आप लोगोंने पहले से studies तो करी रखी है सब पढ़ रखा है लेकिन को discuss करें और फिर उस discussion को आप उसका खुद मन्थन करें उस पे कि मेरे से यह दिक्कत थी या मुझे इन points पे issue रहे या मैंने ऐसे ग यह यहां लाना है और यहां लाके फिर बार-बार इसको यहीं रखना है फिर बार-बार इसको करें तो यह हर बार 100% ही रहना चाहिए ऐसा नहीं कि आप दुबारा देख रहे हैं आपको लग रहा है कि 80% ठीक था लेकिन 20% फिर दिक्कत हो रही है तो फिर आपके पास last में इतना काम हा एक लेगा फिन नहीं होगा आपके पास तो बैड़ी होता है कि आप पहला काम। पूरा के शुठ के से चोड़ तो दस मिनट में ही स्धर, भी तो पर लीए इस बेंट कर लो इस बंद करो सिधेय प्रॉपर वह पैटरन चड़ना है डिसकेशन का रहना है टेस्ट का रहना है यह टेस्ट आपके लिए मैं री ओपन कर दूँगा दुबारा से अटेंप करना है तो आज आप इन वीडियो वगरा को आरहम से देख लीजिए फिर इसको मैं दुबारा से ओपन कर देंगे आप आपको यहां लाना आपको लुगर तो आपको की यहां दिखेंगे आपको से करना की दूसरी सुछाना चीजिए तो आपके पास प्रियस करके इसको हंडेट परसेंट अभी तो आपको यूजिए कि देखते पता लग जाएगा पट फटाफट तो अभी तो आप गल्न मेरियर कर सकते हैं लेकिन अगर इसको दस shorten बाद मेरी टैंप करें जब वर कियो बाद मेरियर करेंगे तो आपको पता से लेगा कि तीस परसेंट मेरा कहां जा रहा है तो भीज़न आपको लगातार समय लगातार भीत्रandır किर फिर कीजो क्या गलती वि जो गलती वि उसको अपने नौस में देखो इसका प्रिंट-आउट है न आपके पास उस प्रिंट-आउट में जाकर देखो क्या पुरानी गलती कर रहे थे या नहीं गलती कर रहे हो तो एक सेडूल कर दो कि मेरा एक घंटा यह मेरा एक पर्टिकुलर यह टाइम है इस टाइम में मुझे यही काम करने डेली ऐसा कुछ कि इस चीज़ें बहुत प्रभावसाली रहेंगे आप लोगों के लिए देखो यह काफी एक पास्ट एक्सपिरियंस है यह तरजूरुबा है कि भी हम लोग इतने टाइम से नेट वाले बच्चों के साथ काम कर रहे हैं और वहां तो लेवल भी बहुत अच्छे रहने वाले होते हैं यहां तो आपके डारेक्ट क्यूशन आते हैं कि मेमोरी बैस्ट पाते होती हैं तो यह तो बहुत आसान है ऐसा नहीं है यह बहुत टफ नहीं है आपको छोटी-छोटी बात हैं अगर आपको कैच रहे जाएंगी ना फिर दिक्कत ही नहीं आनी है आप खुद इन सारी प्रोसेस के बाद में पैक्जाम से पहले आप खुद से बात करेंगे आपको फील होगा यह चीज़ें कि आप में मतलब बाकी स्टुडेंट्स के तुर्णा में कितना डिफ्रेंस है आप में और वह आना चीए और वह आज से काम करोगे तो आएगा ठीक है बिल्कुल इसी प्रेट यह चीज़ें बड़ी नहीं होती है आप इसका प्रिंट लीजिए तीक है आप इसका पेड़ी आपकी से ले लिजी और कोई option है वहां से ले लिजे पर यह चीज़े और इस टौर करके उसको काम कीज़े काम करके उसको फिनिस की ज़े और जब सुस है ना उसके बाद उसको रिपीट मोड में चालो करिए एक के कह है जाद आख और ओक्वर कर ना कर अब कि अब कि अब कि अब